इस इस एक्सरसाइस 3.7 फैसे इसे फेसे अधियेस्ट में रहा है वह यूज्ट करेंगे अलिमिनेशन मेथोड इसे ये डियेस्ट सेम बना रहे है यहां देखो, X को Efficient है P और यहां X को Efficient है Q तो क्या करें, फिर्स एक्वेशन को इससे Multiply करने Q से और सेटिंड एक्वेशन को P से Multiply करने के बाद कैसे होजेंगी PQX प्लस Q स्क्वेर Y एक्वेल टू PQ माइनस Q स्क्वेर अब सेटिंड एक्वेशन क्या हो जाएगी PQX माइनस P स्क्वेर Y एक्वेल टू P स्क्वेर प्लस PQ ठीक है अब यहों Coefficient तो सेम होगे लेकिन साइन डिफरेंट हो ने चाहिए है तो सब्ट्रेक कर जो सेटिंड एक्वेशन को प्लस P स्क्वेर एक्वेर तो आप X ELEMINE होगे है हमारा एक्वेर प्लस P स्क्वेर अमन ये लो है अभी है वो PQ माइनस Q स्क्वेर माइनस P स्क्वेर माइनस P Q ठीक है इक वल्टू तो माइनस माइनस पाइल यह इस्टूर प्लस पी स्कूर प्लस पी स्कूर गाए यह मुल्टिक्लिकेशन में तो यहां जाके नहीं दिविशन हो जाएक तो माइनस क्यू स्कूर प्लस पी स्कूर अपॉन में क्यू स्कूर प्लस पी स्कूर एक क्या हो गया है तो यह इकोल तो माइनस वान अब यह जाना हम first प्रें second equation में put कर देता है value y की और x इताल देता है तो first equation में रहन देता है y की value P x plus Q y की जएथा minus 1 equal to P minus Q plus की जएथा या minus i ठीके P x equal to P minus Q Q दर जाएगे plus Q हो जाएथा एक Q Q cancel तो X equal to P upon P that is 1